है उसके अकॉर्डिंग लेक्चर्स स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर वन है और एक्सरसाइज है 1.1। Identify the following numbers as rational and irrational numbers and also write each one in separate column. अब यहाँ पर जो भी वैल्यूज़ नीचे दी हुई हैं, 12 वैल्यूज़ हैं, उसमें आपने बताना है कि कौन सी रैशनल है और कौन सी इरेशनल है। तो बहुत सारे बच्चों को पता होगा कि रैशनल नंबर क्या होते हैं और इरेशनल नंबर कौन से होते हैं, बट वो बच्चे जिनको नहीं पता तो टेंशन की कोई बात नहीं है। बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है रैशनल और इरेशनल नंबर्स का। रैशनल नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिसे हम फ्रैक्शन में शो कर सकते हैं। रैशनल नंबर्स को आप इस तरह से कंसिडर कर सकते हैं कि रैशनल नंबर हैं हमारे पास ए अपॉन बी, ठीक है, और ये हर वो वैल्यू जो अपॉन में होगी a upon b, but number जो है वो इंटीजर्स होने चाहिए, चाहे वो नेगेटिव हो चाहे वो पॉजिटिव हो, ठीक है, ए अपॉन बी, और बी जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो हर वो नंबर जो कि ए अपॉन बी होगा यानी कि अपॉन में होगा और दोनों नंबर इंटीजर्स होंगे और बी जो है ज़ीरो नहीं होगा, डैट मीन्स कि सिर्फ एक वैल्यू नहीं हो सकती, अपॉन में ज़ीरो नहीं होना चाहिए। अपॉन में ज़ीरो मतलब नीचे कुछ नहीं है, वैल्यू फ्रैक्शन में नहीं है। तो यहाँ पर हम देखें तो वन अपॉन फाइव जो है वो हमारे पास इंटीजर्स है, नीचे ज़ीरो नहीं है, तो ये क्या है, रैशनल नंबर। फिर आप यहाँ पर अलग-अलग कॉलम करके लिखेंगे, बीच में लाइन ड्रॉ करेंगे, एक, एक तरफ लिखेंगे रैशनल नंबर, दूसरी तरफ इरेशनल, और इस तरह से इन नंबर्स को डिवाइड कर देंगे, सेपरेट कर देंगे। फिर यहाँ पर आप देखें स्क्वायर रूट है, 2 है अंदर और नीचे है 8 की वैल्यू। तो यहाँ पर मैंने आपको एक बात कही थी कि नंबर जो है वो इंटीजर्स होने चाहिए। अब स्क्वायर रूट जो है वो इंटीजर नहीं है, जिन नंबर पे स्क्वायर रूट होता है वो नंबर इंटीजर्स नहीं होते। ऐसे तमाम नंबर जो कि फ्रैक्शन में नहीं होंगे, इंटीजर्स नहीं होंगे, तो वो होंगे इरेशनल नंबर। तो यहाँ पर है ये इरेशनल नंबर, ठीक है। इसी तरह ये भी है इरेशनल नंबर क्योंकि नीचे जो है इंटीजर नहीं है। फिर यहाँ पर two upon eight rational number है, one upon three irrational number, फिर स्क्वायर रूट के अंदर 8 है तो ये भी है इरेशनल नंबर। फिर ई इरेशनल नंबर क्योंकि हमें पता है रैशनल नंबर अपॉन में होता है, दोनों नंबर इंटीजर्स होते हैं। पाई इरेशनल नंबर, स्क्वायर रूट में 5 है, रूट में 5 है, irrational number. 22 upon 3 rational number, One upon pi irrational number and eleven upon twelve rational number. तो यहाँ पर आपको पता चल गया रैशनल नंबर कौन से होते हैं और इरेशनल नंबर कौन से होते हैं। इंटीजर्स वो नंबर होते हैं जो कि पॉइंट में नहीं होते, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में है हमारे पास convert the following into decimal fraction, also indicate them as terminating and non terminating decimal fraction. अब ये जो नंबर है उन्हें डेसिमल में करना है, डिवाइड करेंगे डेसिमल आ जाएगा, डायरेक्ट हम कैलकुलेटर से कर सकते हैं इन्हें। इंडिकेट करना है terminating and non terminating number. Terminating and non terminating number से यहाँ पर मुराद है, आपकी बुक में ऊपर एग्जाम्पल भी दी हुई है, आप चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं। टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग से यहाँ पर मुराद है जब हम इन्हें डिवाइड करेंगे, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पर फॉर एग्जांपल हम यहाँ पर five five divide by eight करते हैं तो हमारे पास आया ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव। तो zero point six two five terminating decimal एक ऐसा डेसिमल होता है जिसमें नंबर का एंड होता है, ठीक है। अब आ, आपने अक्सर ऐसे क्वेश्चंस किए होंगे जिसमें आप इस तरह डेसिमल में चेंज करते हैं तो आगे लाइक आ रहा होता है zero point three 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 three, ठीक है। तो वो जो है फिनिट नहीं होता है, यानी कि वो मुसलसल नंबर चल ही रहे होते हैं, वो इन्फिनिट होता है, ठीक है। तो कंटिन्यूसली चल रहे होते हैं, तो वो नंबर जो इस तरह से कंटिन्यूसली चलते रहेंगे वो कहलाते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। और ऐसे नंबर जो कि एंड हो जाते हैं, जिनका एंड पॉइंट होता है तीन चार नंबर के बाद, वो कहलाते हैं टर्मिनेटिंग। तो यहाँ पर हमने 5.8 का देखा तो 5.8 का आया 0.625। तो यहाँ पर हम इसे सॉल्व करते हैं 5 अपॉन एट, ठीक है। तो 5 अपॉन एट को हमने डिवाइड किया, आया 0.625, 0.625, और यहाँ पर 5 पे नंबर एंड हो रहा है, डेट मीन्स के इनका एंडिंग पॉइंट है, तो ये है टर्मिनेटिंग। नेक्स्ट है हमारे पास four upon eighteen. Four upon eighteen को हम करेंगे four upon eighteen which is zero point two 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 two. So zero point two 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 two. अब यहाँ पे आपने देखा एंडलेस नंबर थे, इन्फिनिट नंबर थे। और एक और चीज़ आप नोट कर रहे होंगे कि एक ही नंबर बार बार रिपीट हो रहा है, तो नॉन टर्मिनेटिंग में आगे टू टाइप्स आ जाती हैं। एक आ जाती है रिकरिंग, यानी रिकरिंग में वो नंबर होंगे जो कि एक ही नंबर बार बार रिपीट हो रहा है, और एक आ जाती है नॉन रिकरिंग, यानी कि इसमें होगा कि नंबर तो एंडलेस होगा, इन्फिनिट होगा, बट नंबर जो है वो डिफरेंट होगा, ठीक है। एक के बाद एक नंबर रिपीट नहीं हो रहा होगा। तो ये है तो नॉन टर्मिनेटिंग बट क्या है, रिकरिंग, रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन, ठीक है। फिर है one upon fifteen, one upon fifteen, one divided by fifteen, zero point six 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 seven.
तो यहाँ पर भी तकरीबन एक ही नंबर, अ, शो हो रहा है 66666, तो ये भी है नॉन टर्मिनेटिंग। कंटिन्यू, तो ये है non terminating recurring decimal fraction. Then है 49 upon 8, 49 upon 8, 49 upon 8 is 6.125. So 6.125, but ये है टर्मिनेटिंग क्योंकि इसका एंडलेस नंबर क्या है 5, terminating decimal fraction. Then 5, 207 upon 15, 207 upon 15, 13.8, तो ये भी क्या है terminating decimal fraction, terminating decimal fraction. Last है 50 upon 76, 50 upon 76, 0.6578। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं नंबर एंडलेस हैं, बट नंबर एक के बाद एक सेम नहीं है, रिपीट नहीं हो रहा, यानी कि सब 6 नहीं है या 5 आगे नहीं आ रहे, नंबर चेंज है। 0.657 और नॉन टर्मिनेटिंग प्लस नॉन रिकरिंग, यानी कि एक ही नंबर जो है वो बार-बार नहीं आ रहा, नॉन रिकरिंग डेसिमल फ्रैक्शन। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। फर्स्ट में था रैशनल एंड इरेशनल, सेकंड में हमने देखा कि इन्हें डेसिमल में किस तरह से चेंज किया जाता है और साथ ही इसके टर्मिनेटिंग एंड नॉन टर्मिनेटिंग भी देखा।